मित्रो नमस्कार मैं हूँ आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शक्खों का हारदे कभी नंदन करता हूँ एस्टो तक की खास प्रस्तूती कमल नंदलाल के महा उपाए जो आपके जीवन को सरल सुगम और सफल बनाए सिर्फ एस्टो तक दोस्तों कमल नंदलाल के महा उपाए इस प्रोग्राम का उद्देश है आपके जीवन की जटल से जटल समस्याओं का सरल से सरल समाधान देना बड़े पूजा पाठों के बगएर बहुत सीधे और बहुत सरल एक ही दिन के कुछ उपाए जिससे आपकी समस्याओं में आपको रहत मिल सके उद्देश ही यह है और हम आपके लिए वरतमान समय में चला रहे हैं शनी जैनती स्पेशल सीरीज जिसके तहत आज भी हम बहु विशे पर बात करेंगे आईए जानते हैं विशे के बारे में मित्रों आज का जो हमरा विशे है न वो बड़ा खास है लेकिन थोड़ा सा दरावना विशे है जिया हमरा विशे है इस लकडी का करे दान और पाएं दुर घटेना से सुरक्षा देखिए आपने सुना होगा के दिन लोहा लकड नमक जूते तेल ये नहीं लेना चाहिए बिल्कु ठीक है इन चीजों पर शनी का वास होता है और देखे एक कहावा तोर भी सुनी होगी आपने लकडी जल कोईला भै कोईला भैराख सुना होगा ना आपने यानि कि लकडी शनी में जब आप मंगल डाल दोगे तो वो कोईला यानि कि राहू बन जाएगा और कोईले में अगर फिर मंगल डालोगे तो वो राख यानि कि केतू बनकर मुक्षद देगा ये एक सद्धानत है और इस सद्धानत के पीछे जोतिश का विज्ञान है आज आपको बताऊंगा एक बड़ा छोटा सा कास्मिक हादसों से जो जीवन लेने वाली दुरगटनाएं होती है उनसे मुक्ती मिलती है देखिए शनी जैनती विशेश परव है ऐसे में शनी देव उस दिन अपनी पूरी जागरत स्थिती में होते है और इस बार शनी जैनती का परव जो है 30 मई 2022 को सुमवार के दिन है और 300 साल बार शनी जैनती और सुमवती अमाव से एक दिन पढ़ रहे है बड़ा विशेश परव बन गया है और ऐसे में यह जानना बहुत जरूरी है कि ऐसा क्या किया जाए जो हमारे जीवन को रक्षा प्रदान करे तो विशेश आपको क्या करना है आपको थोड़ी सी लक लकड़ी जो जलती है वो लकड़ी जो से चिता जलाई जाती है वो लकड़ी आपको ले लेनी है और पश्चि मुखी होकर शनी देव से और यम से यह परार्थना करनी है कि हे शम शम मतलब शम्शान से संबन लों का शम मतलब मृत्यू इसलिए शम शने शचराय नमा कहते है मरघट में वास करते हैं शनिदेव तो आपको क्या करना है पश्चि मुखी होकर यनि कि अस्ती मुखी होकर आप शनिदेव से प्रार्थना करे कि है शनिदेव मुझ पर जो कश्ट विपदाएं है उनका नाश हो और मैं सुरक्षित रहूं मैं आपकी निमित इस लकडी का दान शम्षान में करता हूँ और शम्षान में जाकर इस लकडी का दान आप दक्षन मुकी होकर कीजे यनि कि जो यम के दिशा है उस यम के दिशा की तरह फेस करते हुए आप इस लकडी का दान कीजे आश्वस्त करता हूँ किसी भी प्रकार की अकासमे के दुर घटना कोई जान लेवा इस्तिती से आप निश्चे द्भारा जाएंगे दोस्तों आज के लिए बस इतना ही कल आप से फिर मुलाकात होगी कमल नंदलाल के महा उपाई में तब तक इजाज़त दीजे और देखते रहें एस्तों तक नमस्कार नमस्षिवाएं